Desi Kalakaar.
नमस्कार, मैं अमोल और आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ वीकेबी प्रस्तुत देसी कलाकार इस प्रोग्राम में। हमारे इस प्रोग्राम का उद्देश्य है कि Nagpur के उन कलाकारों को आप तक पहुंचाना, उनकी जर्नी आप तक पहुंचाना जिन्होंने Nagpur के कला जगत में अपना एक नाम, अपना एक मुकाम जो है वो हासिल किया है। और आज एक बहुत ही खास मेहमान हमारे साथ है। एक रियलिटी शो आता था, उस रियलिटी शो का वो हिस्सा रही। वेब सीरीज़ के लिए उसने प्लेबैक किया है और अब वो एक नए ज़िंदगी की, एक नई राह की, एक नई जर्नी की शुरुआत करी एज अ कंपोज़र। तो जिसके बारे में मैंने इतना सब बताया वो खुद श्रुति हमारे साथ है। तो श्रुति, बहुत बहुत स्वागत है।
Hello, hello everyone, thank you so much.
अ, मैं हमेशा ही जब भी किसी गायक कलाकार के साथ बात करता हूँ तो पहला सवाल मेरा यही होता है, शुरुआत कैसे रही तुम्हारी? वैसे मैं तो जानता हूँ लेकिन बहुत कम लोग जानते हो कि तुम्हारी शुरुआत आखिर म्यूजिक की कैसे हुई as a singer।
As a singer actually मेरा फैमिली बैकग्राउंड रहा है। मेरे पिताजी श्याम जैन जी वो सिंगर है, खुद क्लासिकल सिंगर है। उन्हीं से मैंने बचपन से सीखा है, so it is in my genes. तो बचपन से ही मैं गा रही हूँ, सिंगिंग कर रही हूँ, लेकिन मैंने मेरा एजुकेशन भी पूरी तरह म्यूज़िक में ही किया है। मेरा एमए हुआ है म्यूज़िक में एंड विशारद भी हुआ है। एंड उसके बाद से फिर मैं आफ्टर my reality show, मैं एक रियलिटी शो में फाइनलिस्ट रह चुकी हूँ, गौरव महाराष्ट्राचा। उसके बाद से फिर I started doing events and all.
अ, मैं ये कहूँगा कि अ, याद है कि बचपन में पहला गाना कौन सा गाया था, वो कौन सी उम्र थी जिसमें तुम पहली बार स्टेज पर आई?
मुझे लगता है जब मेरे पापा परफॉर्मेंस देते थे स्टेज पे, तो तभी से मेरा रुझान रहा है स्टेज पे जाके परफॉर्मेंस करने का। तो उनका प्रोग्राम होने के बाद I used to go to the stage and फिर मैं उनके साथ गाती थी। तो तब शुरुआत में मैं बहुत ही वो बच्चों वाले जो सॉन्ग्स रहते, लकड़ी की काठी एंड ऑल, वो ही गाती थी पापा के साथ। बट फिर धीरे धीरे मेरे सॉन्ग्स बच्चों से बड़ों तक <laughs> अब सारे सॉन्ग्स गाती हूँ।
अ, क्या बात है। अगला सवाल मैं यही पूछना चाहूँगा, तो वो गाना गाकर सुना सकते हो जो तुमने पहली बार गाया था ज़िंदगी में, जब तुम्हें भी पता नहीं होगा कि मैं सिंगर बनूंगी, मैं रियलिटी शो में जाऊंगी, मैं कंपोजर, तो या
मैंने अ, दिल है छोटा सा ये सॉन्ग आया था, तो मैं आपको वो सुनाती हूँ। <clears throat> दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा, मस्ती भरे मन की भोली सी आशा, चांद तारों को छूने की आशा, आसमानों में उड़ने की आशा, दिल है छोटा सा।
क्या बात है। तो यही जादू होती है इन लोगों में, बात करते तो अलग आवाज़ में, गाते तो अलग आवाज़ में, और जब गाते तो आपको अपने वश में कर लेते हैं। बहुत खूबसूरत। अ, मैं ये कहूँगा स्कूलिंग कहाँ हुई, कॉलेज को कहाँ रहा, और फिर उसके बाद आगे का जो म्यूज़िक का एजुकेशन था वो तुमने किससे लिया, बीइंग अ क्लासिकल ट्रेंड?
हाँ, मैं क्लासिकली ट्रेंड हूँ। अ, मैंने अ, विशारद जो किया है मैंने आपको बताया, तो वो मैंने पूरी तरह क्लासिकल अ, सीखा है। एंड स्कूल में मैं पढ़ाई कम और म्यूज़िक फील्ड में ही ज़्यादा रहती थी। तो स्कूलिंग मेरी हुई है तेजस्विनी से। अ, मैं एट्थ तक तेजस्विनी में थी, उसके बाद नाइन टू एट्थ टू टेंथ मैं अ, हिंदू ज्ञानपीठ कॉन्वेंट में थी। एंड उसके बाद फिर अ, मेरा जो ग्रेजुएशन हुआ वो S N D T Mumbai university से हुआ। एंड पोस्ट ग्रेजुएशन अ, मैंने अमरावती यूनिवर्सिटी से किया। तो मैंने बहुत जगहों से, अलग-अलग जगहों से और बहुत सारे अच्छे-अच्छे गुरुओं से सीखा है। उनके एक्सपीरियंसेस अ, मुझे सीखने मिले। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत सारी अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ और स्कूल्स बदलने की वजह से मुझे अलग-अलग टीचर्स से जो भी सीखने मिला वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहा है हमेशा।
मतलब इतना सारा ज्ञान बटोर लिया है इसने कि खुद को इतना अच्छा डेवलप कर लिया। मैं कहूँगा कॉलेज डेज सबसे अच्छे होते हैं, तो कुछ वो दोस्त जिस जिन्होंने तुम्हें बहुत मोटिवेट किया और जो आज भी इन टच हैं और जो इस इंडस्ट्री में हैं और उनसे तुम्हें बहुत कुछ सीखने मिला, और कुछ अच्छी यादें कॉलेज की अगर शेयर कर पाओ तो।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल। मैं अ, मुझे बहुत अच्छा लगेगा कॉलेज की यादें शेयर करना, because college अ, का रोल सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहा है मेरी लाइफ में, क्योंकि हम लोगों ने अ, कॉलेज टाइम्स में यूथ फेस्टिवल्स किए थे और यूथ फेस्टिवल्स के थ्रू जितना मुझे सीखने मिला है, मुझे ऐसा लगता है कि मेरी ग्रूमिंग उसी से, उसी से हुई है। ज-, जितनी ज़्यादा ग्रूमिंग मेरी हुई है वो यूथ फेस्टिवल से हुई है, क्योंकि वहाँ पे पता चलता है कि अ, कितना आपको और सीखना है, पोटेंशियल आपका कितना है, या फिर और बाकी लोग क्या-क्या कर रहे हैं, what you should do. तो अ, मुझे लगता है कि हर एक ने ये जो यूथ फेस्टिवल वाला सीन है ये एक्सपीरियंस करना चाहिए।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
तो अ, मैं उसी वक्त मेरी एक फ्रेंड हाँ जो है अंकिता जोशी जी, जो प- पंडित जसराज जी की शागिर्द है, अ, वो भी अभी बहुत अच्छा कर रही है और वो हमारे ग्रुप में थी, तो हमने उससे भी बहुत सारी चीज़ें सीखी। और आदर्श शिंदे हमारे कॉम्पिटिटर थे जब हम यूथ फेस्ट में हुआ करते थे, तो वो मुंबई यूनिवर्सिटी से थे और हम एस एन डी टी यूनिवर्सिटी से, तो हम लोग कॉम्पिटिटर हुआ करते थे। So these people are really growing well और उन्हें देख के हमें भी इंस्पिरेशन मिलती है कि हम लोग भी अच्छा कर रहे हैं इस फील्ड में। So I really feel blessed.
अ, अगला सवाल ये पूछूंगा कि एक रियलिटी शो का भी तुम हिस्सा रही और if I am not wrong तो वो ई टीवी का था, और अ, मैं ये कहूँगा कि वो जो जर्नी रहा ऑडिशन से लेकर तो फाइनल तक का, वो कैसा रहा? और हर ज़िंदगी के पड़ाव में कुछ ना कुछ सीखते, तो इसमें भी तुमने क्या सीखा?
रियलिटी शो में अ, बहुत कुछ सीखने जैसा होता है, क्योंकि when you go to the stage of reality show, वहाँ पे बहुत सारा हाइप अलग तरीके से होता है, लाइटिंग्स और बड़े-बड़े जजेस जो हमारे सामने बैठते हैं उनके सामने गाना is really a tough job. और वहाँ पे मेरे जज सुरेश वाडकर जी थे, सलील कुलकर्णी और बेला शिंदे जी थे, तो उनसे मुझे बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें, टिप्स मिली, जिसकी वजह से मेरा और गाने में इम्प्रूवमेंट हुआ। तो मुझे ऐसा लगता है कि रियलिटी शो अ, मेरे लाइफ का एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट था। उसके बाद से I started doing events and all, और I am still doing it.
वाह, वैसे कई सारे इवेंट्स तुम करती हो तो कुछ बहुत ज़्यादा मेमोरेबल होते हैं, क्योंकि इवेंट्स के बाद जो रिएक्शंस हमें मिलते हैं वो डायरेक्ट होते हैं हमसे, और रियलिटी शो में शायद नहीं मिलते जितनी जल्दी इवेंट्स में मिल जाते हैं। तो ऐसे कुछ रिएक्शंस अगर तुम्हारे पास हो, किस्से हो जो तुम्हें बहुत मेमोरेबल हो कि यार ये इसने क्या कह दिया, ये किसी ने नहीं कहा आज तक।
<laughs> इवेंट्स में तो हमें यूजुअली बहुत सारे अच्छे अच्छे कमेंट्स मिलते हैं, लेकिन अ, अ, वो जो एक फीलिंग होती है सेलिब्रिटी वाली फीलिंग कि एकदम लोग आते हैं and they really start crying after your singing, कि वो कहते हैं कि आपने इतना इमोशनल कर दिया, हमें इतना अटैच कर दिया आपकी सिंगिंग से, तो उनके आँख से जो आंसू आते हैं ना, these are the biggest compliments for us कि ऐसा भी होता है कि हमारे गाने की वजह से कोई हम, हम लोग इतना यानी अच्छा कर रहे हैं कि उनके दिल तक हम लोग पहुंच रहे हैं।
क्या बात है। अ, मैं ये कहूँगा कई सारे लोगों के गाने तुम सुनती होगी और तुम्हें खुद का तो गाना अच्छा ही लगता होगा, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें हम लोग बहुत फॉलो करते हैं, उनको सुनना बहुत पसंद करते हैं और उनके जैसा बनना भी चाहते हैं, तो ऐसे कौन लोग हैं?
ऐसे एक्चुअली मैं कोशिश करती हूँ कि मैं हर जॉनरा में गा गाऊँ। तो मैं गज़ल्स के लिए हरिहरन जी को अ, बहुत ज़्यादा सुनती हूँ, गुलाम अली जी को बहुत ज़्यादा सुनती हूँ। Asha ji and Lata ji are my all time, वो तो यूनिवर्सिटी है जिनसे हम लोग सीखते हैं, तो मैं इनको तो सुनती ही हूँ। बट अभी की नई जनरेशन्स में बहुत अच्छे अच्छे सिंगर्स हैं, जैसे Shreya Ghoshal ji is the best one, उसके बाद जोनीता गांधी है, नीति मोहन है, जो बहुत अच्छा कर रहे हैं, उनसे भी बहुत सारी चीज़ें सीखने मिल रही है। तो मैं ट्राई करती हूँ कि हर जॉनरा के जो है सिंगर्स, मैं उनको फॉलो करूँ, उनको सुनूँ और उनसे कुछ ना कुछ सीखूँ।
क्या बात है, इंसान कभी बड़ा नहीं होता, हमेशा एक स्टूडेंट होता है और हमेशा ही सीखना चाहिए, जो एक बहुत अच्छी बात है।
एक नया रोल भी कर रही है। वैसे सिंगर्स के लिए थोड़ा आसान होता है, मैं कहूँगा, डिफ़िकल्ट नहीं होता, लेकिन फिर भी कोई भी नया काम करते हो तो मुश्किलें बहुत आती हैं। तो एक नया रोल, एक नई चीज़ तुम कर रहे हो, बीइंग अ सिंगर के साथ साथ कंपोजर भी, तो ये थोड़ा डिफिकल्ट रहा तुम्हारे लिए क्योंकि लोग इतने जल्दी एक्सेप्ट नहीं करते। शायद इसे कर लिया हो और इसका पहला ही गाना अनूप जी के साथ भी हो गया, तो इस बारे में बताओ गाना कैसे मिला और कैसे तुमने सोचा कि चलो यार एज अ कंपोजर भी काम करते हैं।
इस कंपोज़र वाली जर्नी के लिए भी मैंने हमेशा से अ, शंकर महादेवन जी जो है उनको बहुत ज़्यादा फॉलो किया है, क्योंकि being a composer he also sings for the movies. तो मेरा अ, बहुत ज़्यादा रुझान एज अ कंपोज़र बनना तो है ही नहीं। I am a singer and I want to become a playback singer ही, तो I am working for that. But along with that I have, मुझे पता नहीं एक uh, अच्छा लगता है सॉन्ग्स कंपोज करना। If you have that वो ऑटोमेटिकली बाहर आता है, ऐसे कहते हैं। तो मैंने, मेरा एजुकेशन भी म्यूज़िक में हुआ है, तो उस वजह से मे बी मुझे थोड़ा और ज़्यादा इंटरेस्ट इसमें आया कि I started composing songs. एक uh, मेरे अंकल है किशोर जवादे जी, तो he always supports me for all these things. तो उन्होंने मुझे एक बार एक लिरिसिस्ट से एक गाना uh, लिखवाया था उन्होंने, so he insisted me to compose it. So that was the very first composition I did, and uh, my luck was so good कि my first composition was sung by Anup Jalota ji. तो उन्ह-, उन्होंने भी बहुत तारीफ़ की मेरी कि आपने इसे बहुत अच्छी तरह कंपोज किया है। और, uh, when we compose we have to look, uh, for that कि ये किससे गवाने वाले हैं या फिर कौन गाने वाला है, तो हाँ उनके हिसाब से फिर you have to compose it. तो मेरे लिए ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी। And after that I started composing so many things. मेरा, अ, ज़्यादा इंटरेस्ट गज़ल्स में भी है, तो अभी मैंने रिसेंटली दो गज़लें, अ, कंपोज़ की है, जिसका रिकॉर्डिंग मेरा हो चुका है, मुंबई में उसका म्यूज़िक प्रोडक्शन का काम शुरू है। एंड, अ, बाकी कुछ, अ, जो अभी नॉर्मल नाइन्टीज़ का फ्लेवर वापस आ रहा है, तो उस टाइप के भी थोड़े से सॉन्ग्स मैंने दो तीन किए हैं compose. They are also in process, तो I am really excited to make you people listen to it very very soon.
हाँ, क्या बात है, मतलब चलिए हम लोगों को और हमारे Nagpur में एक नई प्रतिभा जल्द ही मिलेगी। गज़ल्स की इतनी सारी बात हुई और जैसे कि तुमने कहा कि हरिहरन जी और बाकी लोगों को भी तुम सुनती हो, फेवरेट गज़ल कौन सी है वो इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि मैं चाहूँगा चार लाइन तुम उसकी भी ज़रूर सुना।
जी हाँ, मेरी फेवरेट गज़ल है काश ऐसा कोई मंज़र होता बाय हरिहरन जी, तो मैं आपको उसकी चार लाइन सुनाती हूँ। <clears throat> काश ऐसा कोई मंज़र होता, काश ऐसा कोई मंज़र होता, मेरे कांधे पे असर होता, काश ऐसा कोई मंजर होता।
क्या बात है, मतलब बहुत ज़्यादा रियाज़ करती है ऐसा लग रहा है मुझे। <laughs> मैं ये कहूँगा बहुत सारे जॉनर्स तुम्हें आते हैं और पसंद भी बहुत है। तुम्हारा फेवरेट जॉनर कौन सा है जो लगता है तुम्हें यार यही करने में सबसे ज़्यादा मज़ा, बाकी तो सब बस चल रहा है?
मुझे ज़्यादातर तो गज़लें गाना ही पसंद है, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ, मुझे गज़लें और रोमांटिक सॉन्ग्स जो सोलफुल होते हैं ना, वो गाना ज़्यादा अच्छा लगता है।
वेब सीरीज़ के लिए भी तुमने गाया, तो मैं ज़रूर ये जानना चाहूँगा कि वो मौका तुम तक कैसे आया? और प्लेबैक करना थोड़ा अच्छा भी होता है और थोड़ा डिफ़िकल्ट भी होता है, क्योंकि वो कंपोजिशन तुमने कभी सुनी नहीं है, कोई और बता रहा है और उसे तुम्हें निभाना है, तो वो भी एक्सपीरियंस थोड़ा शेयर करो।
जी, प्लेबैक के लिए मुझे अ, हमारे Nagpur के ही म्यूज़िक डायरेक्टर हैं मोहित मनोजा जी, अ, जिनकी वजह से मुझे घर का स्टूडियो, जिनकी वजह से मुझे ये opportunity milli.
अच्छा, घर का स्टूडियो।
But he is really working good in the industry and he is doing really well. तो उनकी वजह से मुझे ये वेब सीरीज़ में गाने का मौका मिला और गाना इतना प्यारा अ, लगा लोगों को कि मुझे उसकी बहुत सारी अच्छी अच्छी फीडबैक्स आई। लोगों ने मेरे, जब मैं उनको कॉल करती हूँ तो मेरी गाने की कॉलर ट्यून लगाई है, तो this feeling is really very good. और किसी हीरोइन के लिए प्लेबैक करना, हमारा आवाज़ है लेकिन she is acting on that, ये अ, बहुत अलग सी फीलिंग होती है इसे सुनना, तो मुझे बहुत अच्छा लगा वो चीज़।
आ, क्या बात है। मैं हमेशा ही हर किसी से ये सवाल पूछता हूँ कि हर कोई ज़िंदगी में एक ख्वाब देखता है और वो चाहता है कि वो ख्वाब पूरा हो और वो पूरा होने के लिए ना उस दिशा में हमेशा चलते रहते हैं। तो तुम्हारा क्या सपना है कि तुम चाहती हो यार ये पूरा हो जाए तो बस?
<laughs> मेरा सपना तो यही है कि अ, मैं एक बहुत अच्छे लेवल पे अ, सिंगिंग तो मेरी जारी है, पर मैं चाहती हूँ कि मेरा कोई एक बहुत बड़े बैनर पे प्लेबैक हो एक दिन, जिसकी वजह से अ, मैं हर तरह फेमस हो जाऊँ। और फेमस होना ही मेरा ये एक ख्वाब नहीं है, लेकिन मैं इतना अच्छा गाना चाहती हूँ कि मैं, मेरे जितने भी लोग मुझसे जुड़े हुए हैं, जिनकी वजह से मैं सीखी हूँ, वो प्राउड फील करें मेरे बारे में।
आ, क्या बात है। तो हम दुआ करते हैं वीकेबी परिवार की तरफ से कि इसका जो ख्वाब है, मतलब श्रुति का जो ख्वाब है वो पूरा हो जाए जल्द से जल्द, और हमें फिर एक बार इनसे मिलने की मिलने की और मुखातिब होने की जो है वो एक वजह मिले, तो उसके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you so much Amol, thank you so much. बहुत अच्छा लगा मुझे कि आपने मुझसे इतने सारे सवाल पूछे, ताकि मुझे भी पता चला कि हाँ यार <laughs> these are my dreams which should be. जब अपने ड्रीम्स बार-बार हमारे आंखों के सामने आते हैं ना, तो हम लोग उसे ज़्यादा अ, क्या बोलते हैं, शिद्दत से पूरा करने में लग जाते हैं। तो ऐसे ही आते रहिए हमारा इंटरव्यू <laughs> लेने के लिए।
Thank you so much.
क्या बात है। तो अगर श्रुति का गाना अगर आपको अच्छा लगा हो और श्रुति के बारे में कुछ कहना चाहते हो, और अगर आप फेसबुक या यूट्यूब पर ये प्रोग्राम देख रहे हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा। और अगर आप एशियन न्यूज़ या फिर जीटीपीएल पे ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो हम लोग फेसबुक पर भी हैं, यूट्यूब भी है, तो यूट्यूब पर भी है जो मौजूद है, तो आप वहाँ पर जाके भी लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर सकते हैं। आज के प्रोग्राम में बस इतना ही। मैं अमोल आप लोगों से विदा लेता हूँ। अगले प्रोग्राम में और किसी आर्टिस्ट से हम लोग मिलेंगे, उसकी जर्नी जो है वो जानेंगे। आज के लिए बस इतना ही। आप लोग घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए और सबसे खास बात, खुद का ध्यान रखिए।
Desi Kalakaar.